नमस्कार साथियों, मैं आपका स्वागत करता हूं टैगोर कोचिंग सेंटर के यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज आर्मी ने जयपुर एआरओ और कोटा एआरओ का रिजल्ट फाइनल रूप से रिजल्ट जारी किया है, जिसमें हमारी संस्थान से बहुत सारे स्टूडेंट ने अंतिम रूप से चयन पाया है। मैं आज आपसे उनसे मिलाऊंगा और उनसे जानेंगे कि उन्होंने किस तरह से तैयारी करी, किस तरह से फिजिकल की तैयारी करी, उनका क्या शेड्यूल रहा, जिससे आपको भी आगे सिलेक्शन के लिए कुछ बातें जो इन छात्रों से मिलेंगी जिससे आपको भी कोई दिक्कत नहीं होगी। आइए मैं आपको इनसे मिलाता हूं। ये है आमिर, जो कि हमारे संस्थान में रह के इन्होंने रिटन की, फिजिकल की तैयारी करी थी और इन्होंने आज फाइनल रूप से चयन ले लिया है। और ये है अंकित, जो कि इन्होंने भी हमारे संस्थान में रह के तैयारी करी थी। और ये है अशोक। ये और बाकी और भी हैं, लेकिन वीडियो लंबा ना हो इसलिए हम आपको इन तीन छात्रों से मिलाएंगे। इससे ही आपको पता लग जाएगा कि किस तरह से तैयारी करनी चाहिए, कैसे तैयारी करनी चाहिए। बताइए आपको कैसा लग रहा है आमिर, कि आज आपने अंतिम रूप से चयन पाया है और आप एक आर्मी में सैनिक भर्ती हुए हैं?
सर बहुत बढ़िया लग रहा है और
हाँ, कैसा लग रहा है आपको बताइए।
बहुत अच्छा लग रहा है सर। अच्छा लग रहा है सर।
बिल्कुल अच्छा तो लगेगा ही, क्योंकि आप आर्मी में सिलेक्ट हुए हैं।
जी सर।
और आपका क्या शेड्यूल रहा, आप इसका श्रेय किसको देना चाहेंगे, क्या है आप?
तो सर इसका श्रेय तो सबसे पहले हम अपने माता पिता को देना चाहेंगे, जो हमें इस संस्था से जोड़ा, जिन्होंने
माता पिता को देना चाहेंगे, बिल्कुल, जिन्होंने आपको टैगोर जैसी संस्था से जोड़ा।
संस्था से जोड़ा, उनको माता पिता को देना चाहिए।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। और बाकी आगे आपका शेड्यूल क्या रहा, आपने कैसे तैयारी करी, क्या रहा?
शेड्यूल सर 4 बजे उठाते हैं।
अच्छा, आपको सुबह 4 बजे उठाते हैं,
जी सर। उसके बाद फिजिकल होता है।
फिजिकल होता है, सुबह ग्राउंड में ले जाते हैं आपको।
फिजिकल जी सर।
भाई आर्मी में फिजिकल भी काफी अच्छी भूमिका अदा करता है।
जी सर। जी सर।
बिल्कुल।
फिजिकल के बाद सर नाश्ता होता है। नाश्ता भी वैसा ही होता है सर, जैसे फिजिकल के हिसाब से नाश्ता होता है।
अच्छा, मैंने नाश्ते में आपको वो डाइट दी जाती है जैसे आपको फिजिकल में देनी चाहिए।
जी सर। जी सर, वैसे
बिल्कुल, क्योंकि अगर आप फिजिकल की तैयारी करेंगे तो आपको जाहिर सी बात है कि आपको ऐसी डाइट मिलनी चाहिए जिससे आपको आपके शरीर पर, आपकी बॉडी पर कोई भी इफेक्ट ना रहे, क्योंकि आगे मेडिकल भी रहता है, अगर हम कमजोर हो जाएंगे या तो इन सब चीजों का कहीं ना कहीं इस चीज का रोल रहता है आर्मी के अंदर।
जी सर। जी सर।
बिल्कुल। और इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हम अंकित से पूछते हैं, कैसा लग रहा है अंकित आपको आज?
जैसा कि आमिर ने बताया बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है, बिल्कुल। तो आपकी तैयारी का शेड्यूल क्या रहा, कैसे तैयारी करी आपने?
हमने भी आमिर ने बताया वो जैसे
अच्छा, आमिर का वही सेम शेड्यूल है, मान लो संस्था का शेड्यूल है, उस शेड्यूल में आपको भी रहना पड़ेगा, ठीक है।
सेम है।
तो आप जैसे हम चाहे कि जैसे इस बार आर्मी में क्या होता है कि फिजिकल काफी टफ रहता है, लोग कहते हैं कि आर्मी का फिजिकल निकाल लिया, सिलेक्शन ले लिया, तो आपने फिजिकल की तैयारी कैसे करी, यहाँ कैसे तैयारी कराई, क्या रहा?
हम 4 बजे उठते हैं, फिर ले जाते हैं, हमें रोज ग्राउंड ले जाते हैं।
ग्राउंड ले जाते हैं,
वहाँ कोच साहब पूरा ध्यान देते हैं हम पर।
कोच साहब पूरा ध्यान देते हैं। जैसे मान लो कोई कोई बच्चे क्या है कि शुरुआत में लगता है कि मान लो उनके फिजिकल कमजोर रहता है, तो फिर वो उनको तैयारी के लिए क्या टिप्स दिए जाते हैं? जैसे
उनको एक्सरसाइज बताते हैं, कोई की बीम नहीं लग रही उनसे बीम एक्सरसाइज बनाते हैं।
एक्सरसाइज बताते हैं, बीम लगता है। तो फिजिकल में क्या क्या रहता है आर्मी के में?
आर्मी में दौड़ होती है और बीम लगाते हैं।
आर्मी में दौड़ और बीम, बिल्कुल। अब आगे बढ़ते हैं, अशोक से मिलते हैं। हाँ अशोक, बताइए आपको कैसा लग रहा है?
सर हमको बहुत अच्छा लग रहा है आर्मी में सिलेक्शन लेके।
बहुत अच्छा। अच्छा, आप किस पोस्ट पे आर्मी में, जैसे आर्मी GD, टेक्निकल, क्लर्क ये सब रहते हैं, तो आप किस में सिलेक्ट हुए हो?
सर हम आर्मी टेक्निकल से हैं।
आर्मी टेक्निकल में सिलेक्ट हुए हो, बिल्कुल। आपने इससे पहले भी कहीं तैयारी करी थी क्या?
नहीं सर, ये मेरी पहली भर्ती है।
अच्छा, आपकी ये पहली भर्ती है, यानी कि आप 12th पास करने के बाद आपने टैगोर कोचिंग ज्वाइन कर लिया और आपने सिलेक्शन ले लिया है, बिल्कुल।
यस सर।
आप अब इसका योगदान किसका क्या योगदान रहा इसमें, कितना क्या है?
इसमें सभी का योगदान है सर, घर वालों का, कोचिंग का और सरकार मास्टर का।
घर वालों का और टीचरों का भी, बिल्कुल। बहुत देखिए, हमने आपको इनसे मिलाया, इन्होंने बताया किस तरह से इन्होंने तैयारी करी थी, क्योंकि यहाँ जो शेड्यूल रहता है, इन्होंने बताया कि हमें सुबह 4 बजे उठाते हैं, उसके बाद हमें ग्राउंड कराते हैं, ग्राउंड के बाद में नाश्ता रहता है सुबह, उसके बाद में क्लासों में वो पढ़ाई कराते हैं जिस पढ़ाई के लिए इनको जरूरत है, जहाँ लास्ट जिस एग्जाम में पास करने के लिए इनको जरूरत है। जैसे आज यहाँ पहुंचे। आमिर, आपका किस पोस्ट के लिए हुआ है?
जी sir, GD army GD में और जी sir.
army GD, general duty है, मतलब एक सिपाही हुए हैं आर्मी के अंदर भी मान लो अलग अलग होते हैं, क्लर्क का भी काम रहता है, टेक्नीशियन का भी काम रहता है। तो जैसे अशोक का टेक्निकल में हुआ है, और आपका किस में हुआ है?
आर्मी GD में।
इनका भी आर्मी GD में हुआ है। ऐसे ही हमारी संस्था के बहुत सारे छात्रों ने इस भर्ती में अंतिम रूप से चयन लिया है, और मैं आपको उनके परिचय देता हूं, क्योंकि अब उनसे एक एक से तो हम आपको मिला नहीं सकते, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगा। ये हैं अजय कुमार प्रजापत, पुत्र श्री रामजी लाल प्रजापत, इन्होंने आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है। ये गांव बीलवाड़ी, तहसील विराटनगर, जिला जयपुर के रहने वाले हैं। इन्होंने अपने गांव का, अपने जिले का, अपने परिवार का और कोचिंग संस्थान का नाम रोशन किया है। और इसके आगे हम बढ़ेंगे तो देखेंगे ये हैं दीपक कुमार शर्मा, पुत्र श्री बनवारी लाल जी, इन्होंने भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है। ये गांव हरियाणपुरा, तहसील सांगानेर, जिला जयपुर के रहने वाले हैं। इसके आगे बढ़ेंगे, देखेंगे गुलशन कुमार सैनी, पुत्र श्री श्यामलाल जी सैनी, इन्होंने भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है। ये सिंगोद खुर्द, तहसील चौमू, जिला जयपुर के रहने वाले हैं। क्योंकि लगभग स्टूडेंट हमारे जयपुर के और टोंक के हैं, क्योंकि दो जयपुर और टोंक ARO की भर्तियां थी। इन ARO में जो भी जिले आते हैं उनसे ये सिलेक्शन दिए हैं बच्चों ने। आगे भी बहुत सारे ARO हैं जिनके अभी तक रिजल्ट आना बाकी है। हम आपको मिलते रहेंगे और दिखाएंगे कि हमारी संस्था ने किस किस ARO में कितने कितने सिलेक्शन दिए। ये है सचिन कुमार चौधरी, पुत्र श्री रंजीत सिंह जी, इन्होंने भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है। ये गांव निवाना, तहसील चोमू, जिला जयपुर के रहने वाले हैं।
इसके आगे देखें तो ये है अशोक कुमार गुर्जर पुत्र श्री रामचरण जी गुर्जर, ये भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिए हैं और इनका गांव है दीपावास, तहसील सीकर और जिला सीकर। इसके आगे बढ़े तो ये अशोक कुमार पुत्र श्री राजकुमार बाजिया जी, इनसे मैंने आपको मिलाया था। इन्होंने बताया था किस तरह से इन्होंने तैयारी करी थी, किस तरह से कोचिंग संस्थान का योगदान रहा था, किस तरह से परिवार का योगदान रहा था, जिससे आज इन्होंने फाइनल सिलेक्शन लिया है। ये भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन हुआ है इनका भी। ये गांव टेयर, तहसील दातारामगढ़, जिला सीकर के रहने वाले हैं। और आगे बढ़े तो ये है राकेश कुमार पुत्र श्री रंजीत सिंह जी, इन्होंने भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है। ये गांव टाटनवा, तहसील दोद, जिला सीकर के रहने वाले हैं। जिला सीकर जयपुर ARO के अंदर आता है। यशपाल सिंह शेखावत पुत्र श्री भागीरथ सिंह जी, इन्होंने भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है और इनका गांव है जस्सुपुरा, तहसील दोहद, जिला सीकर। इसके आगे बढ़े देखते हैं निखिल खीचड़ पुत्र श्री प्रभु दयाल जी, इन्होंने भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है। ये गांव बलारा, तहसील लक्ष्मणगढ़, जिला सीकर के रहने वाले हैं। इसके आगे बढ़े तो देखते हैं यह अंकित कुमार पुत्र श्री विद्याधर भास्कर जी, इन्होंने आर्मी GD में लिया है, आर्मी जनरल ड्यूटी, जो कि आर्मी में सेना में सिपाही के रूप में काम करेंगे। और इनका गांव है गुमाना का बास, तहसील सीकर और ये जिला सीकर के रहने वाले हैं। इसके आगे बढ़े तो देखें आमिर खान, इनसे भी हमने आपको मिलाया था, इन्होंने भी बताया था किस तरह से इन्होंने तैयारी करी थी, किस तरह से सिलेक्शन लिया है। अब ये आर्मी में सेना में जाएंगे, एक सिपाही बनेंगे, देश की सेवा करेंगे और अपने देश का, अपने गांव का, अपने परिवार का नाम रोशन करेंगे। इनका गांव है अंबापुरा और तहसील मालपुरा, जिला टोंक के रहने वाले हैं। टोंक ARO के अंदर आते हैं। इन्होंने टोंक ARO के अंदर अपनी आर्मी की दौड़, बाकी एग्जाम वगैरह इनके उसी ARO के थ्रू लगे थे और इन्होंने आर्मी में फाइनल रूप से सिलेक्शन ले लिया है। ये है अमित मुआल पुत्र श्री प्रहलाद चौधरी जी और इन्होंने आर्मी GD में सिलेक्शन लिया है। इनका गांव है पचेवर, तहसील मालपुरा, जिला टोंक। इससे आगे बढ़ेंगे, ये है दीपक चौधरी पुत्र श्री रामचरण चौधरी जी, इन्होंने भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है। ये गांव त्योर, तहसील रूपनगढ़, जिला अजमेर के अंदर, अजमेर के रहने वाले हैं इनका। और ये है नेक्स्ट, ये अंकित कुमार, इनसे भी मैंने आपको मिलाया था, इन्होंने भी बताया था किस तरह से इन्होंने तैयारी करी थी, क्या शेड्यूल रहा था, संस्था का क्या योगदान रहा था, इनके परिवार का क्या योगदान रहा था। ये आर्मी GD में सिलेक्ट हुए हैं। गांव दूरिया, तहसील उदयपुरवाटी, जिला नीम का थाना के ये रहने वाले हैं। इसके आगे बढ़ते हैं तो ये गौतम गुर्जर पुत्र श्री अमर सिंह जी, इन्होंने भी आर्मी टेक्निकल में सिलेक्शन लिया है।
और इनका गांव है पितरामपुरा, तहसील करौली, जिला करौली। ये टोंक ARO के अंदर आता है। ये स्टूडेंट थे जिन्होंने हमारी संस्था में रह के तैयारी करी थी और ये आज आर्मी में सिलेक्शन ले लिया है। Army technical, army GD, clerk, इस तरह की भर्तियां आर्मी में आती हैं, जिसमें हमारी संस्था रिटेन, फिजिकल, ये सारी तैयारियां एक ही कैंपस के अंदर ग्राउंड और क्लासरूम में कराते हैं तैयारी, जिससे बच्चे फाइनल सिलेक्शन तक लेते हैं। इस जैसे ही हमारे अब तक हमारे संस्थान ने कुल 3500 सिलेक्शन दिए हैं भिन्न भिन्न भर्तियों में, भिन्न भिन्न जगहों पर बच्चे पोस्टेड हैं। अभी हमारे संस्थान में SSC GD constable का और RRB NTPC ये बैच अभी चालू है। आप भी अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करने के लिए हमारे संस्थान में आ सकते हैं और आप अपनी एक सीट पक्की कर सकते हैं।